नमस्कार दोस्तों, इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ने एक नया कीर्तिमान बनाया है। अगर आप देखें तो ये 670 बिलियन डॉलर का आंकड़ा पहली बार इसने पार किया है। आप देख सकते हैं इस साल की अगर आप बात करें तो 2024 में स्टार्टिंग में फ्लक्चुएट कर रहा था, उसके बाद से जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 620 बिलियन के आंकड़े को पार करते हुए आज 670 बिलियन पर आ चुका है। अब यहाँ पे आप में से काफी लोग सोचेंगे ऐसा कैसे हो गया, मार्केट तो जबरदस्त गिरा है। एफ I I की अगर आप बात करें वो तो पैसा उठा के ले गए हैं, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं 23, 24, 25 जुलाई का ये आंकड़ा है। वहीं अगर आप देखें तो डी I I एक इंटरेस्टिंग बात है, वो बजट आने के पहले पैसा निकाले थे, उसके बाद उन्होंने पैसा पंप किया है। तो यहाँ पे खैर D I I F I I की बात फिर कभी करेंगे, लेकिन एक बात जानने वाली है कि एफ I I तो पैसा निकाल लिए, फिर कैसे मार्केट बढ़ा। देखिए यहाँ पे आपको पहली बात बताता हूं, जो RBI का डेटा आया है ये बिल्कुल इसी वीक का नहीं आता, ये एक वीक पुराना बताता है, यानी इस वक्त जो डेटा है ये 19 जुलाई का डेटा है। तो 19 जुलाई तक अगर आप देखिए तो एफ I Is भी पैसा इंडिया में डाल रहे थे, उनको भी बजट से बड़ी उम्मीदें थी, तो वो इस उम्मीद में कुछ पैसे काफी यहाँ पे इंजेक्ट किए थे और बजट आने के बाद पैसे उठा के ले गए, ज्यादा तो नहीं लेकिन हाँ थोड़ा ले गए। पर यहां पर दोस्तों इसलिए अगर आप देखें तो सिर्फ एफ I Is के इक्विटी में पैसे के इनफ्लो से ही यहां पे डॉलर रिजर्व भारत का नहीं बढ़ा है, और भी एक कारण है जिसके पीछे JP Morgan छुपे हैं। JP Morgan के द्वारा एक ऐसा फैसला लिया गया जो कि जुलाई महीने से जिसका इंपैक्ट दिखना शुरू हो रहा है और अब ये आपको महीने दर महीने दिखता रहेगा, जिस वजह से फॉरेन एसेट्स जो भारत की ओर आ रहे हैं वो बढ़ चुके हैं। क्या है वो फैसला, आज इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे ये 670 बिलियन कितना बड़ा आंकड़ा है, ये कितने महीने के भारत के इंपोर्ट्स को कवर करता है, ये कितना ज्यादा भारत के फॉरेन एक्सचेंज डिनोमिनेटेड डेट यानी विदेशी मुद्रा में लिए गए उधार को कवर करता है, वो भी देखेंगे। दोस्तों हम पाएंगे ये आंकड़ा बहुत ज्यादा है क्योंकि भारत आज दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश बन चुका है in terms of foreign exchange reserves. तो सवाल उठता है अब भी भारत की Credit Rating क्यों नहीं सुधर रही, क्या ये सुधरेगी? इस पर भी आइए आज के वीडियो में चर्चा करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े आप लोगों के लिए अनाउंसमेंट है दोस्तों, करंट कैटलिस्ट नाम का मेरा कोर्स आ रहा है जो कि आपको बहुत ही अफोर्डेबल कीमत छह महीने के लिए मात्र एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है, जिसमें आपके लिए प्रीलिम्स और मेंस हर तरीके से मैं कवर करने वाला हूं। सारा करंट इश्यूज जो भी है, 45 सवाल प्रीलिम्स में जो आते हैं, मेंस में G S two paper, G S three paper, इन सब का कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज इस कोर्स में होने वाला है। दोस्तों अगर आपका एस प्लस या आइकनिक सब्सक्रिप्शन है तो आपके लिए फ्री है, अदरवाइज एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। Unacademy स्टोर में जाएं, यूज द कोड KC10, 1 अगस्त तक ये कीमत है, तो मेक श्योर आप इसका फायदा उठा रहे हैं। दोस्तों न्यूज में है, जैसा आपने देखा इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व 4 बिलियन से इस हफ्ते बढ़ा और ये 670 बिलियन का आंकड़ा पहुंच चुका है। इससे पहले अगर आप देखें तो 9.69 बिलियन उसके पहले वाले वीक में, जुलाई 12 वाले वीक में भी अगर आप देखें तो बढ़ा था।
और इसके साथ इंडिया अगर आप देखें तो आज दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश है foreign exchange reserves के नंबर्स में। सबसे ज्यादा किसके पास है? चाइना के पास है, 3.5 अगर आप देखें तो ट्रिलियन डॉलर्स का है उसके पास। जापान के पास 1.8 ट्रिलियन का है, फिर स्विट्जरलैंड है 795 बिलियन और फिर भारत है 670 बिलियन पे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना होगा प्रीलिम्स के हिसाब से, अगर हम foreign exchange reserves की बात करते हैं तो उसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक तो होता है फॉरेन करेंसी एसेट्स। भारत का जो टोटल रिजर्व 670 बिलियन का है उसमें फॉरेन करेंसी एसेट्स डॉलर में, यूरो में 588 बिलियन के हैं। फिर आता है दोस्तों गोल्ड, जो कि अगर आप देखें तो ये आप कुछ देख सकते हैं दोस्तों, कुछ 58, कुछ 59.9 पकड़ लीजिए 60 बिलियन का है। इसके बाद आईएमएफ के एसडीआर और आरटीपी रिवर्स ट्रांसपोजिशन आते हैं। एसडीआर अगर आप देखें तो ज्यादा नहीं है, करीबन 1.8 बिलियन का हो जाता है, माफ कीजिएगा 18 बिलियन का एसडीआर है। और अगर आप देखें तो 4.6 बिलियन का आईएमएफ में हमें रिजर्व पोजीशन देखने मिलता है। तो इस प्रकार से ये सब मिलके भारत के टोटल foreign exchange reserves कहलाते हैं। ये क्या-क्या इंक्लूड हो रहा है इसको अवश्य याद रखिएगा, ऑर्डर भी याद रखिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जरा देखिए, अगर आप ये जो 670 बिलियन है भारत का foreign exchange रिजर्व, ये कितना बड़ा नंबर है। ये दोस्तों इतना बड़ा नंबर है कि भारत इसके वजह से चौथा सबसे बड़ा foreign exchange रिजर्व वाला देश है। भारत के नीचे रशिया आता है, 600 बिलियन का उसका रिजर्व रहता है। ये इतना ही बड़ा नंबर है कि भारत अगर चाहे तो जो इस साल वो इंपोर्ट करने वाला है वो 11 महीने का इंपोर्ट सीधा ऐसे ही पैसा देके निकाल सकता है, उसको कुछ सोचना ही नहीं है। 11 मंथ्स का इंपोर्ट कवर होता है हमारे foreign exchange रिजर्व से, बहुत बड़ा नंबर है दोस्तों। कुछ देश ऐसे हैं जो कि 4 दिन 5 दिन का भी इंपोर्ट कवर नहीं रख पाते, भारत यहाँ 11 महीने का रखता है। नंबर 2, ये इतना ही बड़ा है ये आंकड़ा कि भारत का जो टोटल विदेश से लिया हुआ डेट है उसको हम पूरा का पूरा पे कर सकते हैं, लगभग पूरा 99% टू बी प्रिसाइज हम पे कर सकते हैं अपना टोटल फॉरेन डेट को एक झटके में। इतना foreign exchange रिजर्व हमारे पास इस वक्त है। दोस्तों ये सब बताता है कि भारत की अर्थव्यवस्था तो बड़ी मजबूत है और ये बताता है कि जिस वजह से हमारा जो क्रेडिट रिजर्व, हमारा जो इस प्रकार का आप अगर देखें तो जो हमारा क्रेडिट होना चाहिए था, जिस प्रकार से हमें मिलना चाहिए था, Credit Rating होनी चाहिए थी, वो बड़ी अच्छी होनी चाहिए थी, लेकिन वो नहीं हो पा रही है। क्यों नहीं हो पा रही उस पर भी चर्चा करेंगे। पर यहां पर एक सवाल उठता है, आखिरकार हमारा foreign exchange रिजर्व जुलाई महीने में क्यों बढ़ा? अगर आप चार्ट देखें इस प्रकार से, आप देख सकते हैं दोस्तों जुलाई में कैसे स्टीप चार्ट में राइज आया। आप देख रहे हैं जुलाई, देखिए इस प्रकार का जो कर्व आप देखिए यहाँ पे किस प्रकार से भागा है। इसके पीछे क्या कारण है दोस्तों? इसके पीछे कारण है JP Morgan. क्या हुआ दोस्तों, इंडिया को JP Morgan bond index जो है, JP Morgan global emerging bond index, उसमें इंडिया को इंक्लूड कर दिया गया। अब इस वजह से क्या हो गया, इंडिया का जो अगर आप देखें तो जो बॉन्ड है, है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो बॉन्ड आता है, जो ट्रेजरीज आते हैं, वो अगर आप देखें तो अब विदेशी उसको खरीदना शुरू कर दिए, क्योंकि ये JP Morgan global emerging bond में इंक्लूड हो गया। आप अगर देखें तो ये इंक्लूड कब हुआ है, जैसा आप ये देख सकते हैं नीचे न्यूज आप देख रहे हैं, India inclusion in JP Morgan bond index, ये 28 जून से हुआ है, यानी जुलाई में ही आपको ये मेन पैसा आता हुआ दिखेगा। और इसके वजह से अगर आप देखें तो 25 से 30 बिलियन फ्लो सालाना just because of JP Morgan हमको देखने मिलेगा। लेकिन उससे भी बड़ी बात क्या है जानते हैं, JP Morgan ने ये फैसला लिया कि इंडिया को इंक्लूड करना, इसके वजह से आप अगर देखें तो ब्लूमबर्ग बार्कलेज, उनका भी जो ग्लोबल इमर्जिंग बॉन्ड इंडेक्स है उसमें भी इंडिया के बॉन्ड को इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि JP Morgan तो कर रहा है, तो उनका इन्वेस्टर भारत में इन्वेस्ट नहीं कर पाएगा क्योंकि ब्लूमबर्ग बार्कलेज तो करता नहीं है, तो उनके ऊपर भी प्रेशर बन रहा है कि वो भी इंक्लूड करें। एक बार वो भी इंडिया को इंक्लूड करेंगे तो वहां से भी काफी मोटा पैसा इसी प्रकार से भारत के बॉन्ड मार्केट में आना शुरू हो जाएगा। तो इस वजह से आप अगर देखें तो आप पकड़ लीजिए हर महीने दो बिलियन डॉलर सिर्फ और सिर्फ इतने से ही आने वाला है just because of JP Morgan. और अगर ब्लूमबर्ग बार्कलेज भी इसी लाइन में आएगा, जो कि उनको करना पड़ेगा, डिमांड सप्लाई मार्केट ऐसे ही काम करता है, तो ये आप और भी अधिक बढ़ते हुए देखेंगे। अब सवाल उठता है, जैसा मैंने बताया नंबर्स इतने हेल्दी हैं तो Credit Rating क्यों हमारी इटली के बराबर है? आप अगर देखें तो फिच का कहना है इटली का Credit Rating ट्रिपल बी पे है, इंडिया का देखिए ट्रिपल बी माइनस पे रखते हैं, मूडीज कहता है बी ए ए थ्री पे रखता है, तो ऐसा क्यों? स्टैंडर्ड एंड पुअर कहता है इटली इज ट्रिपल बी, तो ऐसा क्यों? इंडिया और इटली कैसे बराबर कर देना? इटली तो वो इकॉनमी है जो कि करीबन एक परसेंट पे ग्रो कर रही है। वैसे ही अगर आप देखें तो government debt to GDP ratio Italy का 144% है, भारत का तो 83% है। उसमें भी अगर आप देखें तो विदेशी डेट बहुत कम है, डोमेस्टिक डेट हमारा अधिकतम आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो Credit Rating को लेके काफी ज्यादा इंडिया हमेशा से कहता रहा है कि हमारे साथ एक इसमें नाइंसाफी होती है। इकोनॉमिक सर्वे 2021 आप उठा लीजिए, उसमें क्लियरली कहा गया था कि सोवरेन Credit Rating की जो मेथोडोलॉजी है उसको बदलने की आवश्यकता है। नाम लेके इकोनॉमिक सर्वे ने कहा था ये जो फॉरेन रेटिंग एजेंसीज हैं जैसे कि एस एंड पी, जैसे कि फिच, जैसे कि मूडीज, इनका एक बायस है इनके मन में जो कि भारत की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी को ट्रिपल बी माइनस रेटिंग देते हैं। वो कहते हैं कि इंडिया का जो विलिंगनेस टू पे है वो अनक्वेश्चनेबली डिमॉन्स्ट्रेटेड है। आप देख लीजिए जीरो सोवरेन डिफॉल्ट भारत का है, आज तक हमने अपने उधार को ऐसा नहीं हुआ कि हम चुका ना पाए हों।
इंडिया का जो एबिलिटी टू पे है वो अगर आप देखें तो जैसा मैंने बताया इतना बड़ा हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है कि 11 महीने का हम इंपोर्ट कवर कर लेते हैं। इतना बड़ा है कि 99% ऑफ फॉरेन डिनोमिनेटेड डेट हम कवर कर लेते हैं। तो उसके बाद भी आप इंडिया की Credit Rating इतनी कम क्यों रखते हैं? क्यों आपको ऐसा आपने एक प्रकार का भ्रम लोगों में फैला के रखा है कि इंडिया में पैसा लगाओगे तो डूब जाएगा, इंडिया भारत सरकार पैसा नहीं चुका पाएगी? आप ऐसा क्यों कर रहे हो? क्योंकि नंबर्स तो कहीं से भी ऐसा नहीं बताते। वो कहते हैं हम चाइना से ही क्यों ना तुलना आप कर लीजिए। चाइना का अगर आप देखें तो किस प्रकार से इनका 2010 में ए प्लस से double A minus credit rating में उछाल आया। वहीं अगर आप देखें इसका क्रेडिट टू जीडीपी रेशियो किस प्रकार से आगे बढ़ा है, आप देख सकते हैं ये 2009-2010 में लाल रेखा देखिए कैसे दो हजार दो सौ पंद्रह परसेंट के आसपास ये आ चुकी है। इसकी जो क्रेडिट टू जीडीपी रेशियो है ये 142% हुआ करती थी, ये 205% हो गई, लेकिन इसका Credit Rating इंप्रूव हो गया। वहीं भारत का क्रेडिट टू जीडीपी रेशियो लगभग बराबर है, 80% के आसपास है, उसके बावजूद भी भारत का Credit Rating triple B minus पे जस का तस है। तो ये कहां का इंसाफ हुआ? यही भारत भी हमेशा कहता है। आप में से कई लोग कहेंगे हमें क्या फर्क पड़ता है, हम अकेले चलेंगे, Credit Rating की आवश्यकता नहीं है। नहीं भैया, आवश्यकता है। Credit Rating अच्छा होता है यानी कि आपके ऊपर हम ट्रस्ट कर सकते हैं, आपको पैसा दे सकते हैं, यानी कि विदेश से पैसा आएगा तो कम रेट पे आएगा। मत भूलिए भारत एक डेवलपिंग इकोनॉमी है जिसमें अभी कई ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स इंजेक्ट होने हैं, इन्वेस्टमेंट आना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनना है, अलग-अलग चीजें बननी है, तो ह्यूमन कैपिटल डेवलप करना है, तो पैसा चाहिए। तो इसके लिए लो कॉस्ट में लोन तब आएगा जब हमारी Credit Rating बढ़िया होगी। इसके सिवा इन्वेस्टर्स भी सेफ होके, फॉरेन इक्विटी इन्वेस्टर्स भी अगर आप देखें तो वो निश्चिंत होके भारत की अर्थव्यवस्था में अपना पैसा डालेंगे जब उनको मालूम रहेगा कि हाँ इंडिया में उनका पैसा सेफ है। तो Credit Rating तो हेल्दी हमें चाहिए। अब दोस्तों अच्छी बात क्या है, एस एंड पी ने खुद ही इस साल कहा है कि उन्होंने क्या किया दोस्तों, जो इंडिया का आउटलुक है वो उन्होंने पहले स्टेबल रखा था, उसको इंप्रूव करके पॉजिटिव कर दिया। कहा कि बाकी तो वैसा ही रहेगा, ट्रिपल बी माइनस ही रहेगा, लेकिन ये आउटलुक स्टेबल से पॉजिटिव कर दिया। और उन्होंने खुद कहा कि जिस प्रकार से, देखिए चुनाव के पहले की ये बात थी कि जिस प्रकार से पॉलिसी स्टेबिलिटी चल रही है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भारत में हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट हो रहा है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स भारत में है, तो एस एंड पी कह रहा है कि हम आने वाले दो सालों में देखते हैं कि भारत की जो, ये जो Credit Rating है ये ट्रिपल बी माइनस से अब हम इसको इंप्रूव करें।
तो दोस्तों इनको भी दिख रहा है कि इंप्रूव तो करना पड़ेगा। और इस बार भी जो बजट आया है, आप इसको लाख गाली दे दीजिए, लेकिन एक बात तो तय है, बजट में कहीं ना कहीं फिस्कल प्रूडेंस हमको देखने मिल रहा है, ओवर स्पेंडिंग नहीं देखने मिल रही है, फिस्कली रिस्पॉन्सिबल बजट है। ऐसा नहीं है कि फ्रीबीज बांट दिए गए हैं हर तरफ, कि उधार माफ कर दिया किसान का और बाकी सारी चीजें जो डिमांड आती हैं, तो वैसा कुछ भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं फिस्कली बड़ा रिस्पॉन्सिबल बजट है जो कि क्लियरली बताता है कि इंडिया की Credit Rating भी इनको इंप्रूव करने के लिए अब मजबूर होना पड़ेगा, अदरवाइज इनके ऊपर ही सवाल उठ जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, लाइक जरूर करें। इसके सिवा करंट कैटलिस्ट कोर्स है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, मेक श्योर आप इसमें जुड़ रहे हैं। छह महीने का करंट अफेयर्स, क्या पॉलिटी, क्या हिस्ट्री, क्या आर्ट एंड कल्चर, क्या इकोनॉमी, क्या ज्योग्राफी, क्या एनवायरमेंट, क्या साइंस एंड टेक, सब कुछ यहाँ पे कवर हो रहा है। तो बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस है, एक हजार नौ सौ निन्यानवे, इससे अधिक जरूर जुड़ जाए। इसके सिवा दोस्तों आपके लिए हम अलग-अलग Batches लेकर के आए हैं, मेक श्योर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एनरोल करें, यूज द कोड KC10। इसके सिवा अलग-अलग Batches हैं, इंग्लिश बैच भी स्टार्ट हो रहा है, हाथ से जाने ना दे। आई कनेक्ट सब्सक्रिप्शन है, इसका फायदा जरूर उठाएं। आई कनेक्ट प्रो भी है, आपको ऑफलाइन क्लासेस की रिकॉर्डिंग भी इसमें मिल जाएंगी, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, आंसर इवैल्यूएशन भी है, रिवीजन मॉड्यूल भी मिलता है, आस्क का डाउट भी है, सब कुछ जो आपको चाहिए वो सब आपको मिलता है। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल Batches भी हमारे आ गए हैं, यूज द कोड KC10, इसका हिस्सा बने। वीडियो कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताइएगा।